भारत अब समुंदर के नीचे जाने वाला है खजाना निकालने के लिए, माल निकालने के लिए। हम चंद्रमा में पहुंच गए, सूरज की तरफ भी हमारी आदित्य एल वन मिशन काम कर रहा है। इसके बाद भारत समुंदर के नीचे जाने वाला है, क्योंकि माना जाता है भारत के आसपास जो समुंदर है ना, इसमें तांबा, निकेल, मैग्नीशियम, कोबाल्ट ऐसे बहुत सारे कीमती धातु समुंदर के अंदर छुपा हुआ है। हमारी अंडमान निकोबार द्वीपपुंज के आसपास जो समुंदर है ना, साइंटिस्ट का ये मानना है उस समुंदर के नीचे बहुत ही बड़ा तेल और गैस का भंडार छुपा हुआ है, जो मिल जाने से भारत को सत्तर सालों तक किसी भी देश से तेल खरीदना नहीं पड़ेगा। इसी खजाने को निकालने के लिए भारत सरकार दो हज़ार इक्कीस से ही samudrayaan mission लॉन्च कर दिया है। ये samudrayaan mission के तहत matsya 6000 नामक एक पनडुब्बी तैयार किया जाएगा। इस पनडुब्बी में तीन आदमी बैठ के समुंदर के नीचे छह किलोमीटर समुंदर के नीचे जाके रिसर्च करेगा, सर्वे करेगा। सिर्फ ये matsya 6000 पनडुब्बी नहीं बनाया जाएगा, इसके साथ साथ रिमोट से चलने वाली बहुत सारे पनडुब्बी बनाया जाएगा, जो समुंदर के नीचे कीमती धातु वगैरह को ढूंढ के उसको ऊपर सतह पे ले आने की काम करेगा। देखिए, समुंदर के नीचे पहले भी हम जा चुके हैं, समुंदर के बहुत ही गहराई में भी हम जा चुके हैं, लेकिन समुंदर के नीचे छुपा हुआ कीमती धातु वगैरह को ऊपर ले आने की यानी सतह पे ले आने की कोई टेक्निक या टेक्नोलॉजी हमारे पास नहीं था। इस samudrayaan mission के तहत वही काम किया जाएगा। भारत के आसपास समुद्र में ऐसे पत्थर रहता है और इसी पत्थर में कीमती धातु वगैरह छुपा रहता है, इसीलिए इस पत्थर को ऊपर ले आने की कोशिश किया जाएगा। दो हज़ार इक्कीस से शुरू हुआ ये samudrayaan mission दो हज़ार छब्बीस में कंप्लीट होगा। इस मिशन के लिए हमारी एन आई ओ टी यानी national institute of ocean technology और डी आर डी ओ।
इसरो और आईआईटी मिलके काम कर रही है। भारत सरकार इस samudarjan mission के लिए लगभग चार हजार करोड़ रुपए खर्च करने वाला है। 95% समुंदर के बारे में इंसान कुछ नहीं जानता, सिर्फ 5% समुंदर के बारे में हमको जानकारी है। America, China, Japan, Russia, France ये पांचों देश पहले ऐसे मिशन कर चुके हैं। भारत का ये मिशन अगर सक्सेसफुल हो जाए तो ऐसे samudarjan mission करने वाला छठा देश बनेगा भारत। अमेरिका अभी तो समुंदर की बहुत ही गहराई से ही तेल को निकालने लगे हैं। ऐसे जानने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब our channel.